Hello and welcome to TV ka PATAKA. Well दोस्तों, tunisha sharma केस पर अब आखिरकार उनका जिक्र हो चुका है जिनके ऊपर कई आरोप लग गए, यानी कि संजीव कौशल का, जिन्हें शीज़ान के परिवार वाले बता रहे हैं तुनिषा का सौतेला पिता। तो वहीं तुनिषा की मां वनीता शर्मा बता रही है उन्हें तुनिषा का मामा। दोस्तों, क्या है हकीकत? आखिरकार इसके ऊपर संजीव कौशल ने अपना बयान दे ही दिया। क्या कुछ कह रहे हैं वो बताएंगे आपको सारी डिटेल्स, लेकिन उससे पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, एक बहुत ही ट्रेजिक इंसिडेंट हुआ था 20 साल की tunisha sharma के साथ, जिसने पूरे के पूरे टीवी इंडस्ट्री को हिला कर रख दिया। एक्ट्रेस ने 24 दिसंबर को अपनी जान दे दी थी। वो अलीबाबा दास्तान काबुल में लीड एक्ट्रेस का किरदार निभा रही थी। ऐसे में उनके को एक्टर शीज़ान खान को अरेस्ट कर लिया गया था, वो भी उसी दिन अबेटमेंट ऑफ सुसाइड के चलते। तुनिषा की मां विनीता शर्मा ने एक कंप्लेंट फाइल की थी। एक्ट्रेस की फैमिली में उनकी मम्मी, उनके मामा पवन शर्मा और साथ ही साथ संजीव कौशल हैं, जिन्होंने एलिगेशंस लगाए थे शीज़ान के खिलाफ। विनीता शर्मा ने शीज़ान को उनके बेटी को धोखा देने के इल्ज़ाम पर पुलिस में हिरासत में पकड़वाया था। लेकिन दोस्तों, आपको बता दें कि हाल ही में शीज़ान के परिवार वालों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस बात को पूरे तरीके से साफ किया है कि वो अपने सौतेले पिता से काफ़ी ज़्यादा परेशान थी और उसके पूरे के पूरे फाइनेंसेस उनकी माँ और उनके सौतेले पिता के पास होते थे। तुनिषा को एक एक रुपयों के लिए उनके आगे हाथ फैलाना पड़ता था। रिपोर्टर्स ने तुनिषा की माँ वनीता शर्मा से उनके सौतेले पिता संजीव कौशल पर कई सवाल किए और साफ तौर से वहां पर वनीता की मां ने उन्हें बोल दिया कि वो उनके सौतेले पिता नहीं, वो तो उनके मामा थे। लेकिन दोस्तों, संजीव कौशल को लेकर शीज़ान के परिवार वालों ने भी काफ़ी दावे किए हैं। तो वहीं हाल ही में एक एक्सक्लूसिव इंटरव्यू दिया है हाल ही में संजीव कौशल ने, और उसमें उन्होंने बोला है कि लोग बोलने को तो बहुत कुछ बोल देते हैं, लेकिन उनकी बातें बेबुनियाद होती हैं। अब दोस्तों, सवाल खड़ा होता है कि आखिर कौन था इसमें जिम्मेदार? अब वो सौतेले पिता हैं या फिर सच में मामा? क्या मिल पाएगा तुनिषा को इंसाफ? क्या कहेंगे आप? हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।